एलो एवर्वन, इन इस वीड़ा आए विल बी इसकसिंग च्रोनिक मायलोईड लुकीमिया तो और के एक्जामपल ने मायलो प्रोलिफराटिव डिसॉर्डर के CML, पॉलिसाइथीमिया वीरा अड एसेंसियल ट्रोम्बसाइथीमिया पहले देख लेतें कि मायलो प्रोलिफराटिव डिसॉर्डर क्या होते हैं तो यह हमारा हिमाइटो पॉशी से पूरा प्रोसेस तो क्या होता है इसमें एक हिमाइटो पॉटिक स्टेम सेल होगी जो क्या होती है C-D34 positive स्टेम सेल उससे क्या बनती है myloid stem cell और lymphoid stem cell myloid stem cell से क्या बनती है cells of myloid lineage myloid lineage की cells कौन कौन होती है RBC, granulocytes, उसमें क्या neutrophils, basophils, leosinophils monocytes और megakerocytes या platelets और lymphoid stem cell से क्या बनती है हमारी cells of lymphoid lineage क्या B cells, B lymphocytes और T lymphocytes तो हमारा ये mylo proliferative disorders क्या होते है एक बार पूरा overview दिख लेते हैं सारे cancers का तो अगर मान लो कि ये immature cells, जो precursors है myloid lineage की precursors, जो ये blast cells है अगर इनका abnormal proliferation हो गया तो उससे क्या हो जाएगा हमारा AML, acute myloid leukemia अगर हमारी precursors of lymphoid lineage है अगर इनका abnormal proliferation हो गया acute lymphoblastic leukemia ये हो गया, अगर हमारे जो chronic leukemia, chronic leukemia के क्या क्या example होते है chronic lymphocytic leukemia, hairy cell leukemia, adult cell leukemia etc, ठीक है, ये हो गया अगर हमारा myloid lineage की mature cells का, जो ये mature cells myloid lineage की mature cells का, अगर abnormal proliferation हो गया तो उसको क्या बोलते है, mylo proliferative disorder तो इसके अदर हमारा क्या आत्दे है इसके example क्या गया है, polycythemia वीरा अगर RBC का abnormal production हो गया, तो polycythemia वीरा वो लेंगे अगर granulocytes का abnormal proliferation हो गया, ठीक है, neoplastik proliferation तो उसको क्या बोलेंगे chronic myloid leukemia अगर megakerocytes का abnormal proliferation हो गया, तो उसको क्या बोलेंगे essential thrombocytemia अब एक चीज़ यहाँ पर clear रखना अच्छे से कि mylo proliferative disorders में सबका ये जितने हैं, ठीक है RBC, neutrophils, monocytes, megakerocytes सबका production जादा होगा लेकिन हम सो classify कैसे करते हैं जिसका सबसे यादा production होगा, ठीक है यसे मालो polycythemia वीरा में क्या होगा RBC का जादा production होगा, उसमें production granulocytes का भी होगा, monocytes का भी होगा और megakerocytes का भी होगा लेकिन इसमें सबसे यादा production किसका होगा RBC का, इसलिए सो क्या बोलिया polycythemia, वीरा जो CML जो हम अभी पढ़ेंगे CML में क्या होता है कि granulocytes का भी होगा ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि production इनका भी जादा होगा megakerocytes, monocytes का, ठीक है लेकिन क्या होगा इसको किसमें करेंगे CML भो लेंगे, ठीक है तो इसको अच्छे दिमाग में ठालो अब एक चीज़ और CML की याद रखना जो भी हम पढ़ेंगे, CML की उसमें जैसे हमने पहले का भूला कि सब का ज्यादा production होगा चाहे, कुछ-कुछ भी योजे से चाहे polycythemia वीरा हो, CML हो या फिर essential thrombocythemia हो लेकिन CML के इसमें क्या होता है कि RBC का production क्या होता है कम होता है, इसलिए हम इसमें क्या anemia देखते हैं, ठीक है इसको exception याद रखना है example का है, CML polycythemia वीरा और essential thrombocythemia next क्या है, neoplastic proliferation of mature myeloid cells है न, जो भी मैंने बता दिया कि ये mature myeloid cells mature myeloid cells का neoplastic proliferation है, लेकिन सबसे ज़्यादा किसका production होगा, इनका granulocytes का, ठीक है, CML में, तो ये अपने को हो गये clear, इसके बाद क्या है especially granulocytes जो बता दिया and their precursors, तो देखो एक चीज़ यहाँ पे अच्छे से अभी धिहान रखना है कि ये जैसे हमारा CML है, CML में क्या होगा इनका बहुत जादा production होगा, तो हमको जो हम blood smear बनाएंगे या फिर bone marrow इनका बहुत जादा बहुत जादा बहुत जादा दिखेंगे ठीक है लेकिन साथ में क्या है, इनके precursors जैसे जो हमारा, जो granulocytes जो हमारा formation होता है इसको क्या बूलते है, myelopoiesis ठीक है तो ये कैसे बनते हैं, इनकी stages होती है पहले क्या होती है, myeloblast, myeloblast कहों सी थी हमारी सबसे starting में, ठीक है myeloblast, ये हमारी myeloblast ही ये myeloblast है, अब इसके stages का है formation की, granulocytes के formation की stages का क्या है, बहले myeloblast होगी फिर pro myelocyte, metamylocyte myelocyte, metamylocyte, band forms और segmented neutrophil neutrophil, basophil और eosinophil टीनों ऐसा ही बनते है, ठीक है तो हमको क्या होगा, कि CML में हमको precursors भी दिख सकती है, myelocyte, metamylocyte band cells, ठीक है, सबसे ज़्याद हमको क्या दिखेंगी ये mature cells, ये mature हो चुकी है neutrophil, basophil, eosinophil, लेकिन हमको ये भी दिख सकती है, immature cells, ठीक है तो ये अपना clear हो गया तो neoplasic proliferation of mature myeloids है especially granulocytes and their precursors basophils are characteristically increased है क्योंकि और किसी में basophilia नहीं होता और किसी leukemia में इसमें granulocytes का ज़्यादा proliferation होगा तो क्या होगा, neutrophilia होगा, basophilia होगा और eosinophilia होगा, इतना clear हो गया फिर आगे क्या है, peak incidence is 45 to 85 years है, disease of adult है मतलब adults में होता है median age क्या है, 64 years ये children's और adolescent में भी हो सकता है लेकिन most common क्या है 45 to 85 years के बीच में होता है defined by philadelphia chromosome है बहुत important है philadelphia chromosome अपने को पता होता है इसमें क्या होता है, translocation 9-22 और BCR-ABL gene का fusion हो जाता है अब देखो इसको समझ लो, कैसे होता है जैसे हमारे chromosome 9 है, ठीक है इसमें क्या होता है, ABL gene है और हमारे chromosome 22, इसमें क्या है BCR gene है, ठीक है, तो हमारे ABL, ये translocation हो गया है, तो हमारे क्या हो जाएगा जब हमारे translocation हो गया, तो ABL और BCR क्या है एक साथ आगे इनका fusion हो गया इसको क्या बोल दिया Philadelphia chromosome इनके fusion से क्या होगा कि एक protein होता है उससे क्या ना होता है टारोसीन काइनेज है न तो वो बहुत जादा produce होता है सेल्स में ठीक है तो उससे क्या होगा टारोसीन काइनेज से क्या होता है कि वो अगर produce होगा जादा तो उससे कहाँ होगा सेल्स हमारी बहुत जादा proliferate करेंगे ठीक है अब एक चीज़े समझना कि chronic myloid leukemia हो ट्रांस लोकेशन होता कहाँ पर ठीक है यह चीज़ यहां रखना बहुत हमार्ष ठीक का फिलोकेशन होता है हमारा यहां पर हुता है हमार्ष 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 हो गएक हगें और यह ध्युक्त कहता है मलोग बहुत इससे हमारा क्या हो जाएगा कि CML में एक चीज़ से मैं ने तुमको बता दी कि सब का ज्यादा प्रोलिफरेशन होता है आए अर बता था कि अलिया हो गया और एक और कि सीमे में आद रखना तुमको कि हमारी डैला साइट अनके सार इनके साथ प्लेटलेट्स का होता है इनका भी ज्यादा production होता है ठीक है essential thronos आइधि में बहुत ज्यादा होगा है वह तो उसमें सब ज्यादा इनका प्रोड़क्शन होता है लेकिन CML में इनके साथ इनका इता प्रोड़क्षन होता है तो अगर हम इसमें क्या लिखते है clinical feature मतलब lab diagnosis में क्या लिखते है कि platelet count increased मिलेगा ठीक है और हमको क्या मिलेगा एनीमिया मिलेगा और ये नेट्रोफिलिया इसीनोफिला प्रोलिफरेशन नहीं लगा फिर तो यह किसका है मैलोई स्टेम सेल का प्रोलिफरेशन है यह तो अपने को पता हो गए ठीक है इससे क्या हो जाया ग्रैनलोसाइड ज्यादा बनेंगे यह एक्स्प्लेन कर दिया अब क्या है प्रेशन विद्द डिस्रेगूलेटेड प्रोडक्षन ओफ मैच्योर और मैच्योरिं ग्रैनलोसाइड साइड सेंगे क्योंकि है क्रोणिक गठीक है क्रोणिक इसमाइड किसमें मैच्योर सेल्स ज्यादा है तो जादा रेप्लिकेशन होता है क्योंकि उनको मैच्योर हो ना होता है लेकिन यह हमारी mature cells है तो इन में ज्यादा रेप्लिकेशन नहीं होता तो यह क्रॉनिक होता है ठीक है क्रॉनिक मतलब बहुत पेशन्ट का है बहुत लंबे टाइम तक सर्वाइव कर सकता है ठीक है फिर क्या इसमें massive स्प्लीनों में होती है इसमें मतलब बहुत कॉमन नहीं है लेकिन massive स्प्लीनों में लिए बहुत कॉमन ठीक है तो इसमें क्या होगा इस स्प्लीन तो यहां पर जाएंगी हमारी cancerous cells जाएंगी और वहां पर क्या है यह वहां पर भी replicate करेंगी तो वहां पर स्प्लीन क्या हो जाएगा इनलाज जाएगी mild anemia बताया है तो तुमको CML में RBC का production कम होता है और platelet count जादा होगा क्योंकि स्प्लीन का production जादा होगा समझा है इतना अगला क्या है में accelerate and transform into aml और all इसको क्या बोलेंगे blast crisis aml क्या है acute myeloid leukemia all क्या है acute lymphoblastic leukemia अगर यह acute leukemia क्या होता है बहुत aggressive होते है बहुत जल्दी patient उसकी death हो जाती है तो acute leukemia में transform कर सकते है इसको क्या ब्लास क्राइसिस अब देखो acute leukemia में कैसे transfer होंगे यहां पर तुमको बताया था ना यहां पर क्या बताया था कि हमारा mutation कहा था hematopartic stem cell में था उससे क्या हो रहा था कि myeloid stem cell ज्यादा प्रोडूशन हो रहा था अब हमारा अगर hematopartic stem cell में है तो अगर जैसे cancer जैसे किजी को CML है और उसका जैसे time बीता है कि चार सा говорит stem cell ज्यादा प्रोडूशन होने लगे तो अगर हमारा ये दोनों ब्रोडूशन होगी तो इनसे क्या होगा? यह precursor भी हमारे ज्यादा प्रोडूशन होगी ठीक है? और इधर यह lymphoblass और B lymphoblass स्टी lymphoblass यादा प्रोडूशन ज्यादा ब्रोडूशन हो रहा था, अब क्या हो प्रोम सकते हैं acute lymphoid or acute lymphoblastik में, myeloid और lymphoblastik में, तो इसको क्या बोलते है, blast crisis बोलते है, इसमें क्या है patient फिर बहुत aggressively cancer और patient के जल्दी हो जाती है, अब इसका treatment क्या है, response to BCL, ABL, terosyn kinase inhibitors, ematinib, वही हमारा ABL, BCR की fusion से क्या हो रहा था, कि हमारा terosyn kinase की activity पढ़ रहे थी, इसस से क्या होगा, cell replicate नहीं करेंगी, treatment में, बहुत useful है, ematinib ठीक है, इसके बाद हमारा क्या है, यह peripheral smear में देखो, बहुत आदा granulocytes यह देख रहे हैं, उनके precursors भी दिख रहे हैं, ठीक है, myelocyte, metamylocyte, metamylocyte, और इधर देख लो, इधर eosynophyll, basophil, बाकि यह granulocyte, neutrophils बहु की विए से WBC count बढ़ जाना, और CML में क्या है कि new plastic proliferation होता है, तो हमारा इसको distinguish कैसे करेंगे, कि हमारा CML में क्या होता है, negative leucoside alkaline phosphatase, हमारा यह lab negative होता है, क्योंकि वे new plastic cells है, हमारा lab क्या होता है, enzyme होता है, ठीक है, और कहाँ, granulocytes में मिलता है, तो हमारी जो new plastic cells है, वे abnormal नॉर्मल से उन में lab नहीं रहता है, तो lab negative होती है, और जो हमारा leukemoid reaction होता है, infection की वैसे उसमें granulocytes बहुता है, तो उसमें क्या हो normal granulocytes है, neutrophil, basophil, eosinophil, तो क्या है, infection से fight करने के लिए, तो उन में क्या होगा कि lab positive होती है, फिर हमारा increased basophil, हमारा जो neutrophilia है, अगर leukemoid reaction infection की वैसे infection से fight करने के उसमें basophil बहुता नहीं बढ़ती है, और हमारा CML में क्या है, ये सारी बढ़ जाएंगी, basophil बहुता बढ़ जाएंगी, और हमारा CML में क्या होता है, translocation 922, है ना, जो कि leukemoid reaction में नहीं होगा, ठीक है, next क्या है, हमारा क्या है, clinical features, नहीं नेक्स व बनाऊंगा, है ना, इस topic की, तो अगर उसमें interested हो, next की त्यारी कर रहा हो, तु वह देख लेना, ठीक है, मिलते हैं फिर next video में,